हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम वन विद्रोह देखने वाले हैं। यहाँ पर इससे पहले के जो टॉपिक है वो हमने यहाँ पर कंप्लीट किए थे, तो शुरू करते हैं वन विद्रोह। हिंदुस्तान और दुनिया भर में वन समुदायों ने अपने ऊपर थोपे गए बदलावों के खिलाफ बगावत की। मतलब अब यहाँ पर जो है, जो यहाँ पर आदिवासी वगैरह थे इनको हटाया गया था, तो इन्होंने क्या कर दिया था, विद्रोह कर दिया गया था। विद्रोह कर दिया गया किनके द्वारा, कौन-कौन सी जातियाँ थी, तो यहाँ पर ये सब चीज़ें देखने वाले हैं। संथाल परगना में सिद्धू और कानू ने, छोटा नागपुर में बिरसा और मुंडा ने, आंध्र प्रदेश में उल्लूरू में अल्लूरी सीताराम राजू को लोकगीतों और कथाओं में अंग्रेजों के खिलाफ उभरे आंदोलनों के नायक के रूप में आज भी याद किया जाता है। अब हम बस्तर, बस्तर वाले लोगों के यहाँ पर देखते हैं। 1910 में जो हुए थे विद्रोह, उसका यहाँ पर देखने वाले हैं। तो बस्तर के लोग, बस्तर जो है छत्तीसगढ़ में सबसे दक्षिणी छोर पर स्थित है। बस्तर जो है छत्तीसगढ़ के सबसे दक्षिणी छोर पर स्थित है। आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र की सीमाओं से ये क्या है, लगा हुआ है। बस्तर का केंद्रीय भाग जो है पठारी है। इस पठार के उत्तर में छत्तीसगढ़ का मैदान और दक्षिण में गोदावरी का मैदान है। इंद्रावती नदी बस्तर के आर पार पूरब से पश्चिम की तरफ बहती है। तो इंद्रावती नदी जो है बस्तर के आर पार पूरब से पश्चिम की तरफ बहती है। बस्तर में मरिया और मरिया गोंडा, धुरवा, भतरा, हलवा आदि अनेक आदिवासी समुदाय रहते हैं। अलग जबानें बोलने वाले, मतलब अलग बोली बोले बोलने के बावजूद उनके जो रीति रिवाज और विश्वास हैं जो हैं वो एक जैसे हैं। बस्तर के लोग मानते हैं कि हर एक गांव को उनकी ज़मीन यानी कि धरती माँ से ध, उनकी ज़मीन धरती माँ से मिलती है और बदले में वे प्रत्येक खेतीहर त्योहारों पर धरती को चढ़ावा चढ़ाते हैं। धरती के अलावा वे नदी, जंगल व पहाड़ों की आत्मा को भी उतना ही मानते हैं। चूँकि हर गांव को अपनी चौहद्दी पता होती है, इसलिए ये लोग इन सीमाओं के भीतर समस्त प्राकृतिक संपदाओं की देखभाल करते हैं। यदि एक गांव के लोग दूसरे गांव के जंगल में थोड़ी लकड़ी लेना चाहते हैं तो उसके बदले वे एक छोटा सा शुल्क जो है अदा करते थे, जिसे देवसारी या दाड़ या मान कहा जाता था। मतलब मान लीजिए ये एक आदिवासी है का जंगल है, ये दूसरे आदिवासियों का जंगल है। अगर ये वाले यहाँ जाते हैं तो यहाँ पर एक शुल्क अदा करते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, देवसारी, दाड़ या मान कहा जाता है। कुछ गांव अपने जंगलों की हिफाजत के लिए चौकीदार रखते थे। उन्हें वेतन के रूप में हर गांव से थोड़ा-थोड़ा अनाज दिया जाता था। हर वर्ष एक बड़ी सभा का आयोजन हुआ करता था। वहाँ पर परगने गाँवों का समूह के गाँवों के मुखिया जुट इकट्ठे होते थे और जंगल सहित तमाम दूसरे अहम मुद्दों पर चर्चा किया करते थे। तो जो यहाँ पर गाँव के मुखिया हुआ करते थे, वही ये सारी चीज़ें डिसाइड करते थे कि कितना टैक्स जो है लिया जाएगा दूसरी जनजातियों के द्वारा। अगला देखते हैं, लोगों के भय देखते हैं। तो अब यहाँ पर जो है, ये तो पहले की व्यवस्था थी, अब औपनिवेशिक सरकार ने क्या किया 1905 में जब जंगल के दो तिहाई हिस्से को आरक्षित करके घुमंतु खेती को रोकने और शिकार व अन्य उत्पादों के संग्रह पर पाबंदी लगाने जैसे प्रस्ताव रखे तो बस्तर के लोग बहुत परेशान हो गए। कुछ गाँवों को आरक्षित वनों से इस शर्त पर रहने दिया कि वे वन विभाग के लिए पेड़ों की कटाई और ढुलाई का काम मुफ़्त करेंगे और जंगल को आग से बचा, बचाए रखेंगे। बाद में इन्हीं गाँवों को वन ग्राम कहा जाने लगा। बाकी गाँवों के लोग बगैर किसी सूचना या मुआवजे से हटा दिए गए। काफ़ी समय से गाँव वाले ज़मीन के बढ़े हुए लगान तथा औपनिवेशिक अफसरों के हाथों बेगार और चीज़ों की निरंतर मांग से त्रस्त थे। इसके बाद भयंकर अकाल का दौर आया जो कि 1899 से लेके 1900 में और फिर जो है 1907 से लेके 1908 में आया। वन आरक्षण में चिंगारी का ये जो अकाल है, ये फिर जब वो आरक्षण किया गया तो इसमें आग का काम कर दिया इस अकाल ने। आगे है लोगों ने बाजारों में त्योहारों के मौके पर और जहाँ कभी कहीं भी गाँवों के मुखिया और पुजारी इकट्ठा हुआ करते थे, वहाँ जमकर वहाँ जमा होकर इन मुद्दों पर चर्चा करना आरंभ कर दिया। कांगेर वनों के धुरवा धुरवा समुदाय के लोग इस मुहिम में सबसे आगे थे क्योंकि आरक्षण सबसे पहले यहीं लागू हुआ था। हालाँकि कोई एक व्यक्ति उनका नेता नहीं था, लेकिन बहुत सारे लोग नेथानार गाँव के गुंडाधुर को इस आंदोलन में एक अहम अहम शख्सियत मानते थे। 1910 में आम की टहनियाँ, मिट्टी के ठेले, मिर्च और तीर गांव-गांव चक्कर काटने लगते थे। यह गाँवों से गाँवों में अंग्रेज़, अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत का संदेश दिया करते थे। हर एक गाँव ने इस बगावत के खर्चे में कुछ ना कुछ मदद की। बाज़ार लूटे गए अफसरों और व्यापारियों के घर, स्कूल और पुलिस थानों को लूट कर जलाया गया तथा अनाज का पुनर्वितरित किया गया। जिन पर हमले हुए उनमें से ज़्यादातर लोग जो है औपनिवेशिक राज्यों, उनके दमनकारी कानूनों में से किसी न किसी तरह जुड़े रहे। इन घटनाओं में एक चश्मदीद गवाह मिशनरी विलियम वर्स ने लिखा, पुलिस वालों, व्यापारियों, जंगल के आर्दलियों, स्कूल मास्टरों और प्रवासियों का हुजूम चारों तरफ से जगदलपुर में चला आ रहा था। अंग्रेजों ने बगावत को कुचलने के लिए सैनिकें भेजे, आदिवासी नेताओं से बातचीत करनी चाहिए, लेकिन अंग्रेज फौज से उनके तंबुओं को घेर कर उन पर गोली चला दी। इसके बाद बगावत में शरीक लोगों पर कोड़े बरसाते हुए उन्हें सजा देते सैनिक गांव-गांव घूमने लगते। ज़्यादातर गांव खाली हो गए क्योंकि लोग भागकर जंगलों में चले गए थे। अंग्रेजों को फिर बस्तर में रहने वाले बुजुर्ग इस लड़ाई के बारे में, यहाँ ये तो एक सोर्स है, इसको आगे बढ़ाते हैं। फिर नियंत्रण पाने में तीन महीने यानी कि फरवरी लग गए, फिर भी वे गुंडाधुर को कभी पकड़ ही नहीं सके। विद्रोहियों की सबसे बड़ी जीत ये रही कि आरक्षण का काम कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया और आरक्षित क्षेत्र में 1910 से पहले की योजना में लगभग आधा कर दिया गया। बस्तर के जंगलों और लोगों की कहानी यहीं खत्म नहीं होती। आज़ादी के बाद भी लोगों को जंगलों से बाहर रखने और जंगलों को औद्योगिक उपयोग के लिए आरक्षित रखने की नीति कायम रही। 1970 के दशक में विश्व बैंक ने प्रस्ताव रखा कि कागज़ उद्योग को लुगदी उपलब्ध कराने के लिए चार हज़ार छः सौ हेक्टेयर प्राकृतिक साल वनों की जगह देवदार के पेड़ लगाए जाएं, लेकिन स्थानीय पर्यावरणविदों के विरोध के फलस्वरूप इस परियोजना को रोक दिया गया। अब ये यहाँ पर जो है एशिया के कुछ हिस्सों की यहाँ पर कहानी है, तो कुछ इंडिया की कहानी है और फिर उसके बाद जो है वो हम कुछ अन्य देशों की भी कहानी देखेंगे कि वहाँ पर ये जो है यहाँ पर चीज़ें क्या हो रही हैं। तो इसको देख लेते हैं। एक सोर्स दिया है कि बस्तर में रहने वाले बुजुर्ग इस लड़ाई के बारे में अपने माता पिता से सुना था। वे बताते हैं कि कनकापाल के पेदियामी गंगा को उनके पिता पेदियामी तो केली ने बताया कि अंग्रेजों ने आकर ज़मीन लेनी शुरू कर दी। राजा को आसपास क्या हो रहा था, राजा को आसपास क्या हो, हो रहा था इसकी परवाह नहीं थी। मतलब राजा को इसकी कोई परवाह नहीं थी कि बाहर क्या हो रहा है, इसलिए ज़मीन ले ले ली जा रही थी। यह देख उनके समर्थकों ने लोगों को इकट्ठा किया, लड़ाई शुरू की। उसके कट्टर समर्थक मारे गए और बकरियों पर कोड़ों से मार पड़ी। मेरे पिता पोदियामी तेकेली को भी कीटों कीड़ों से पीटा गया, लेकिन वह भगाने में कामयाब हुए और बच निकले। यह आंदोलन अंग्रेजों से छुटकारा पाने के लिए था। अंग्रेज उनको घोड़ों से बांधकर घसीटा करते थे। हर एक गांव में दो चार लोग जगदलपुर आए और चितपाल के गार्गी देवा और मिखोला माकी मिरास के दोल और अबरा बुंदी बालेसार का वादा पांदू पालेम का उंगा और दूसरे ढेर सारे लोग यहाँ पर थे। इसी तरह से नंदरासा के एक बुजुर्ग ने यहाँ पर बताया कि लोगों की तरफ पूर्णिया थे। पालेम के मुल्ले मुदाल, नंदरासा के सोए काल धुरवा और पंडवा माझी, हर परगना के लोग अल्लनार तराई इकट्ठा हुए। इस झटके में पलटन ने सबको घेर लिया। गुंडा धुर गए, धुर उड़ सकते थे इसलिए उड़ गए, लेकिन तीर कमान वाले अब क्या करें। रात में लड़ाई होने लगी। लोग झाड़ियों में छिपकर पेट के बल भागे। फौज की पलटन भी भागी। जो लोग जिंदा बचे किसी तरह अपने गांव पहुंच गए। तो ये कुछ प्राइमरी सोर्स यहाँ पर दिए गए हैं। आगे देखते हैं यहाँ पर सोर्स यहाँ पर दिया गया कि भेड़ियों ने 400 लोगों को इकट्ठा कर कई सारे बकरों की कुर्बानी दी और दीवान उनके बीजापुर की तरफ से आने की संभावना थी। इसी बीच में ही रोकने के लिए चल पड़े। 10 फरवरी को चल रही इस भीड़ ने पुलिस चौकी तथा मेरेंगा स्कूल जला दिया गया। केसलपुर में लाइनें व पशु अवरोधशाला और टोका पुल में भी एक स्कूल को जलाया गया। दीवान को सुरक्षित वापस लाने के लिए भेजे गए स्टेट रिजर्व पुलिस में एक हेड कांस्टेबल और चार कांस्टेबल को बंधक बना लिया गया और एक दस्ता करंजी स्कूल जलाने के लिए छोड़ दिया गया। इस भीड़ ने गार्डों के साथ कोई बदसलूकी करने के बजाय उसके हथियार उनसे ले लिए और इन्हीं और उन्हें छोड़ दिया। भेड़िया मांझी के नेतृत्व में बाग बागियों के एक दल ने कोयर नदी का रास्ता लिया क्योंकि दीवान मुख्य सड़क छोड़कर उधर से आ सकता था। बाकी लोग बीजापुर से आने वाली मुख्य सड़क को बंद करने के लिए दिल मिल्ली चले गए। बुद्धू मांझी और हरचंद नाइक ने मुख्य दल की कमान संभाली। तो ये एक प्राइमरी सोर्स है कि इस पर इस तरह से जो है घटनाएं यहाँ पर घटित हो रही थी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। तो पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगला वीडियो जो होगा हमारा जावा के जंगलों में हुए बदलाव से संबंधित होगा।